गाडरवारा के श्री देव शांति जैन मंदिर में पर्वाधिराज पर्युषण महापर्व बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। जगत गुरु राम स्वरूपाचार्य जी का मंदिर में आगमन हुआ। महाराज जी ने कहा, यहाँ आकर मुझे बड़ा आनंद मिला। जैन समुदाय बहुत ही समन्वयवादी है और समरसता का संदेश देने वाला है। अहिंसा का संदेश पूरी दुनिया में दिया है। इस अवसर पर नर्मदापुरम सांसद राव उदय प्रताप सिंह, विधायक सुनीता पटेल, पूर्व विधायक साधना स्थापक, भाजपा नेता गौतम सिंह पटेल, नगर पालिका अध्यक्ष शिवाकांत मिश्रा एवं नगर के सभी श्रद्धालु भक्त दर्शन करने पहुंचे।
आज अभी इस समय आप जैन समाज के मंदिर में बैठे हैं, पूरी नक्काशी है कांच के मंदिर की, आपने
भगवान जन्म है।
अद्भुत, अद्वितीय है, अकल्पनीय है, अद्भुत है।
देखा है।
बहुत आनंद मिला। मैंने 8:30 बजे का टाइम डागा जी को दिया था कि मैं पहुंचूंगा श्री देव शांतिनाथ मंदिर में। मैं समय से आया, यहाँ आकर के मुझे बहुत अच्छा लगा और श्री देव शांतिनाथ जी महाराज की कृपा से सब कुछ हो रहा है और आगे अच्छा ही अच्छा होता रहेगा। और यहाँ का जो जैन समुदाय है वो बहुत ही समन्वयवादी है और समरसता का संदेश देने वाला है। और मैंने तो ये अनुभव किया है कि स्वामी श्री देव शांतिनाथ जी महाराज अहिंसा के पुजारी थे। उन्होंने पूरे विश्व में अहिंसा का संदेश दिया है। अगर उनके इस संदेश पर पूरी दुनिया चल जाए तो कभी भी कोई प्राकृतिक आपदा दुनिया में आएगी ही नहीं। हिंसा के कारण ही आपदाएं आ रही हैं, अहिंसा से सारी आपदाएं समाप्त हो जाती हैं। इसलिए उनका जो सिद्धांत है, अहिंसावादी बनो, पूरी दुनिया को अहिंसावादी हो जाना चाहिए, सात्विकी हो जाना चाहिए। खान पान यदि जैसा खाओ अन्न वैसा बने मन। जैसा आप अन्न खाएंगे, दूषित खाएंगे तो दूषित बनेंगे, विचार भी दूषित होंगे। पवित्र अन्न आप खाएंगे तो निश्चित रूप से पवित्र विचार होंगे। इसलिए हमें परम पवित्र अन्न ग्रहण करना चाहिए। और ये सत्य है कि सूर्य की किरण अस्त नहीं होनी चाहिए, सूर्य अस्त नहीं होना चाहिए। इसके पहले हमें इसलिए भोजन ग्रहण कर लेना चाहिए स्वास्थ्य की दृष्टि से भी, क्योंकि हमारा स्वास्थ्य इसलिए प्रभावित हो रहा है कि हम विलंब से खान पान कर रहे हैं, इसलिए रोगों को निमंत्रण दे रहे हैं। अगर हम सूर्यास्त के पहले ही भोजन प्रसाद पा लें तो हम आरोग्य हो जाएंगे और कोई रोग हमारे जीवन में नहीं रहेगा। इसलिए बहुत अच्छा सिद्धांत है, मैं समर्थन करता हूँ और संपूर्ण जैन समुदाय को बहुत बहुत शुभकामना दे रहा हूँ, क्योंकि आज श्री देव शांतिनाथ जी का जन्म महावीर स्वामी वांचना दिवस माना जाएगा।
आज महावीर स्वामी के जन्म वांचना वांचना हुई है आज।
ये वांचना दिवस स्वामी श्री महावीर स्वामी का वांचना दिवस है, इसलिए इस वांचना दिवस के पावन अवसर पर मैं श्री देव शांतिनाथ जैन मंदिर में बैठा हूँ।
हाँ जी, वांचना।
मैं संपूर्ण जैन समुदाय को बहुत बहुत शुभकामनाएं दे रहा हूँ। भगवान की कृपा से अच्छा ही अच्छा होगा, मंगल होगा।
आज बड़ी खुशी का विषय है, जैन ओसवाल जैन के हमारे पर्युषण का पांचवा दिन है, आराधना का पांचवा दिन है। आज इस अवसर पर आज भगवान जन्म की वांछना होती है और भगवान महावीर के जन्म को हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। गाडरवारा की एक बड़ी प्राचीन परंपरा रही है, यहाँ सर्व धर्मों के लोगों को आज के दिन बुलाया जाता है और वो सारे गाडरवारा के सब धर्मों के लोग यहाँ दर्शन करने आते हैं। आज उसी तारतम्य में हम बड़े सौभाग्यशाली हैं कि हमारे यहाँ पर आज परम पूज्य जगतगुरु राम स्वरूपानंद जी यहाँ पर आज गुरुदेव दर्शन करने पधारे और उन्होंने मंदिर के दर्शन करके वो इतना अभिभूत थे, इतना आनंदित थे, उन्होंने बहुत आशीर्वाद दिया और कहा कि यहाँ अंदर आते से ही एक अलग प्रकार की अनुभूति का आनंद हुआ है। ऐसा प्रतीत होता है जैसे शांतिनाथ जी यहाँ साक्षात विराजमान हो। आज वो बहुत हर्षित होकर गए हैं और फिर आने का वादा करके हम लोगों से गए हैं और सभी को चित्रकूट पूरी जैन समाज को उन्होंने आमंत्रण दिया है और साथ ही उन्होंने भगवान महावीर के संदेश को भी यहाँ हमारे सब जनों के सामने मंदिर में बैठकर कि सब जनों को अहिंसा के रास्ते पर अगर चलेंगे तो ये देश में विध्वंस और विद्रोह की सारी संभावनाएं समाप्त हो जाएंगी, ये संदेश वो देकर गए हैं।
गाडरवारा से संजय गुप्ता की रिपोर्ट।